हम लोग यहाँ पे यूज़र लॉगिन फॉर्म क्रिएट कर रहे थे। ये जो आपने स्लाइडिंग इफेक्ट देखा, ये सारा कुछ हम यहाँ पे क्रिएट कर रहे थे। इसे फॉलो अप करते हुए इतना काम हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है और आज की वीडियो के अंदर हमें इस दोनों को करेक्ट करना है और इसी के साथ साथ ये स्लाइडिंग इफेक्ट यहाँ पे क्रिएट करना है। अगर आपने इस वेबसाइट के सीरीज़ को फॉलो अप नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑलराइट, सो इतना काम हमने यहाँ पे पूरा कर लिया है। अब हमें यहाँ पे अपने इस कंटेंट को, जो कि हमारा पैराग्राफ टैग है, इसे करेक्ट करना है ताकि दिखने में ये थोड़ा सा बड़ा दिखे और मैं इसको ग्रीन कर सकूँ और सारी चीज़ें अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अरेंज कर सकूँ। तो इस चीज़ के लिए हम आते हैं अपने स्टाइल शीट में और यहाँ से मैं इस पूरे को कर लेता हूँ कॉपी, नीचे आकर के मैंने कर दिया उसे पेस्ट। और अगर हम अपने एच टी एम एल में जा कर के देखें तो यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ स्क्रॉल करके, आप देखोगे पी के अंदर लिखा हुआ यानी कि पैराग्राफ के अंदर है फॉरगॉट your password, जो भी है वो एक पैराग्राफ टैग है। तो मैंने इसको स्पेसिफाई किया पी टैग, इसका फॉन्ट साइज मैंने यहाँ पे एलोकेट कर दिया one point four R E M, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। मैं इसको सेव कर रहा हूँ और यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे फॉन्ट साइज इंक्रीज हो गया, लेकिन आपस में चिपका हुआ है काफ़ी। तो इसको पैडिंग एलोकेट करते हैं। तो मैंने इसको प्रोवाइड किया पैडिंग, टॉप और बॉटम से प्रोवाइड किया मैंने point five R E M, left और राइट से मैंने कहा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑलरेडी जैसा दिख रहा है वो अच्छा है। आप देखोगे हल्का हल्का टॉप से जो है और बॉटम से यहाँ पे गैप मेंटेन हो गया। कलर को भी चेंज करते हैं इसके, तो मैंने कहा कलर वेरिएबल और यहाँ पे आकर के कहा मैंने माइनस माइनस। लाइट का कलर जो हमने किया था ना, लाइट कलर, वो यहाँ पे स्पेसिफाई कर रहा हूँ। I think grey stone था। सेव एंड रिफ्रेश करेंगे तो वो लाइट हो गया। अब यहाँ पे इस पूरे को कर लेंगे कॉपी। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आकर के करेंगे पेस्ट। इसके अंदर अगर आप देखोगे तो एंकर टैग है जिसके ऊपर मैसेज लिखा है क्लिक here, तो मैंने कहा इसके अंदर ए टैग मिलेगा। इसका फॉन्ट साइज मैंने यहाँ पे कर दिया one point four R E M और एक पैडिंग यहाँ पे इसको मैं एलोकेट कर रहा हूँ, padding point five R E M top और बॉटम से, लेफ्ट और राइट से हमें कुछ भी नहीं चाहिए। सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे कुछ हद तक ये दिखने में अच्छा लग रहा है। और इसको एक कलर भी एलोकेट कर रहा हूँ, तो मैंने कहा कलर वेरिएबल और यहाँ पे आकर के कहा मैंने इसको माइनस माइनस। एक बार मैं जा करके चेक कर लेता हूँ। इनिशियली वो ग्रीन कलर का ही है, आप आप चाहो तो पहले ग्रे रख सकते हो और माउस लेके जाने पे ग्रीन कर सकते हो, ये टोटली आपके ऊपर है। मैं यहाँ पे कह देता हूँ कि भाई इसको ग्रीन कलर का कर दे, सेव और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश, तो आप देखोगे ग्रीन कलर का ये यहाँ पे आ चुका है। ऑल राइट, I think मैंने यहाँ पे कोड रिपीट कर दिया, ये दो लाइनें ऑलरेडी ऊपर लिखी हुई है, मैंने गलती से यहाँ पे लिख दिया, इसको इरेज कर रहा हूँ। यहाँ पे हमारे पास रहेगा ये, और इसी के साथ साथ आपको यहाँ पे टेक्स्ट डेकोरेशन देना है अगर रिक्वायरमेंट है तो। तो मैंने कहा टेक्स्ट डेकोरेशन, अंडरलाइन। अब इससे क्या होगा, यहाँ पे इसके नीचे अंडरलाइन बन करके आएगा। सेव और रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हो अंडरलाइन बना हुआ है। ऑल राइट, ये जो है ना इसका ये बॉर्डर, ये आपको समझाने के लिए था, एज सच इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो मैं यहाँ पे इसको ज़ीरो कर देता हूँ और इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे इसका बॉर्डर भी रिमूव हो गया और जो बाहर वाला है इसको भी सही करते हैं। तो यहाँ पे आकर के ये जो मैंने ऊपर बॉर्डर दे रखा है फॉर्म का, इसको भी मैं यहाँ पे ज़ीरो कर रहा हूँ। रिफ्रेश करते ही उसका भी बॉर्डर यहाँ से रिमूव हो गया। जो इसका विड्थ है वो मैच नहीं कर रहा, तो आप उसको ना जो मैंने थर्टी किया है, जो भी किया है, आप उसको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हो। देख लेते हैं हम फिर भी एक बार, यहाँ पे विड्थ दिया है मैंने इसको थर्टी आ रही है, अगर मैं इसको थर्टी फाइव करूँ तो कहाँ पे जाएगा। सेव एंड रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे कुछ हद तक मैच कर रहा है, ऑलमोस्ट सारा ही मैच कर रहा है, शेडो का फ़र्क है। तो अपने अकॉर्डिंग आप इसको एडजस्ट करके देख लेना। अब आप देखोगे डिज़ाइन हमारा कंप्लीट यहाँ पे रेडी हो गया, जो हमारा फॉर्म है ना वो बन करके तैयार है। अब रिक्वायरमेंट है इसके स्लाइडिंग इफेक्ट की, कि ये यहाँ पे स्लाइड करे और दिखने में वैसा लगे और अच्छा लगे देखने में। लेकिन स्लाइडिंग इफेक्ट का कोड कराने से पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी मिलती है, pure S S D disk space, free S S L certificate, secured and twenty time server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है fifty nine rupees per month से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एस ई ओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको premium S E O tool free मिलता है। इसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एस ई ओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑलराइट, स्लाइडिंग इफेक्ट क्रिएट करने के लिए आप देखोगे राइट हैंड साइड से दे रखा है मैंने इसको टू आर ई एम। अब तक आप इतना तो समझ ही चुके हो कि इसको माइनस में हंड्रेड एंड टेन परसेंट हमें इसको भेज देना है। तो मैंने इसको कहा minus one hundred ten percent, save और रिफ्रेश। हो सकता है अब वन हंड्रेड टेन परसेंट पे काम खराब हो, क्यों? क्योंकि मैंने विड्थ को कम ज़्यादा किया है, क्योंकि ये पता नहीं मुझे कितना है, मैंने उसको कितना बनाया, बाद में और बढ़ा दिया। तो अगर ज़्यादा ही पीछे चला गया या कम आ रहा है, फॉर्म वापस लाने पे कटा हुआ आ रहा है, तो अपने अकॉर्डिंग उसको एक सौ दस, एक सौ पाँच, नब्बे इतना करके अपने अकॉर्डिंग उसको एडजस्ट करके आपको देखना पड़ेगा। तो फिलहाल के लिए मैंने फॉर्म को राइट हैंड साइड पे भेज दिया है। अब आते हैं हम अपने जावा स्क्रिप्ट के कोड पे। राइट now ये काम नहीं कर रहा, बाकी जो है वो काम कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे आता हूँ जावा स्क्रिप्ट के ऊपर। जावा स्क्रिप्ट में आने के बाद लास्ट का जो भी काम है आपका, तीन चार लाइनें कर लो कॉपी, चाहे ऊपर वाला कोड कॉपी करो नीचे वाला करो, डजेंट मैटर।
नीचे आकर के आपको कर देना है उसको पेस्ट। एच टी एम एल में आकर के देखेंगे किस नाम से बनाया है, हमने बनाया है लॉगिन फॉर्म के नेम से, तो इसे कर लो कॉपी और यहाँ पे इस जगह पे आपको उसको पेस्ट कर देना है। ऊपर आते हैं अपने मेन्यू बार के ऊपर जहाँ हमने सर्च और बाकी सारी चीज़ें क्रिएट की थी। तो आप देखोगे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, लॉगिन हाइफन यानी कि माइनस बी टी एन, इसे भी कर लेंगे कॉपी और इसको आपको पेस्ट कर देना है इस जगह पे। वेरिएबल के नाम को भी यहाँ पे हम चेंज करेंगे। मैंने इसको प्रोवाइड किया लॉगिन फॉर्म, ये एज it is कर लो कॉपी और इस जगह पे आपको कर देना है उसको पेस्ट। इसको सेव करेंगे। अब आते हैं अपने H T M L file के अंदर। ये लॉगिन फॉर्म हेडर वाला लाइन कर लेना है आपको कॉपी और जस्ट इसी के नीचे आकर के एक्टिव वाला कोड यहाँ पे हम स्पेसिफाई करेंगे। तो मैंने इसको प्रोवाइड किया, जब एक्टिव ये रहेगा तो क्या करना है, मैंने कहा कुछ नहीं, जैसे बाकियों को किया है राइट से वापस टू आर ई एम पे इसको वापस ले आओ और हल्का सा ट्रांजिशन का इफेक्ट होना चाहिए, तो मैंने कहा transition point four S linear. इसको सेव करते हैं। यहाँ पे आकर के एक बार रिफ्रेश करते हैं। पहला वाला काम कर रहा है, दूसरा भी काम कर रहा है और तीसरा भी काम कर रहा है। ठीक है, हो सकता है आपका ये आधा ही बाहर आए या कुछ ज़्यादा ही आ जाए, तो मैंने बताया ना वो जो हमने माइनस में भेजा उसके कारण हो सकता है। तो वापस लाने के टाइम पे इसको टू की जगह पे थोड़ा कम ज़्यादा इसको भी एडजस्ट करके देख लेना, ये हो जाएगा सही तरीके से। और एक बात, मैंने कुछ लोगों का यहाँ पे कमेंट चेक किया है, भाई स्क्रिप्ट वगैरह जो है वो कमेंट में पेस्ट मत किया करो, स्पैम हो जाते हैं, वो किसी को नहीं दिखने वाला। ठीक है, जिन लोगों ने फिर भी कमेंट किया उनके स्क्रिप्ट में कोई दिक्कत नहीं है। एक बंदे ने कमेंट किया था, मैंने चेक किया, वो सारे स्पेलिंग्स आपके सही है, तो कहीं ना कहीं आपने एक्टिव वगैरह में यहाँ स्पेस या कुछ तो मिस्टेक किया है, एक बार मैच कर लेना, क्योंकि मैं हर एक चीज़ को सिंप्लीफाई करके समझा रहा हूँ। स्टिल अगर मिस्टेक आ रहा है तो आपके टाइपिंग एरर यहाँ पे हो सकते हैं, डॉट की जगह गलती से कॉमा टाइप कर दिया, कुछ टाइप कर दिया, कहीं भी इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान देना। तो हमारा यहाँ पे लॉगिन फॉर्म भी प्रॉपरली बन करके तैयार हो चुका है। बाकी का काम हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस वीडियो के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही ईजी वे में समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.